नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है history NTA UGC NET JRF part 260 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहां से जाकर इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्नलिखित वर्गों में किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया? तो इसमें से कौन-कौन वर्ग हैं जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? ऑप्शन दिया है खेतिहर मजदूर, साहूकार, कृषक और जमींदार। तो इसमें कौन-कौन जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिए थे? तो इसमें थे जमींदार, सॉरी साहूकार और जमींदार। साहूकार और जमींदार दो ऐसे वर्ग थे इसमें जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिए थे। तो इसका आंसर होगा डी, दो और चार इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर दो है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से बिहार का कौन सा क्षेत्र या बिहार का कौन सा भाग अप्रभावित रहा? दिया है दानापुर, पटना, आरा, मुजफ्फरपुर, मुंगेर। तो इन ऑप्शन के अनुसार जो है बिहार में कौन सा जो है भाग अप्रभावित रहा था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में? तो वो था मुंगेर, यानी केवल पांच इसमें सही होगा आंसर बी, मुंगेर नहीं था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में। इसके अलावा आरा, दानापुर और पटना, मुजफ्फरपुर ये सब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित थे। क्वेश्चन नंबर तीन है, सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो सिपाही विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो ये थे लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड कैनिंग थे। और इसको सिपाही विद्रोह को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर चार है, अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बैरकपुर में कौन ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था? तो उस समय थे कौन? हैरसे। आंसर होगा सी, हैरसे थे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? किस कारण से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह असफल हो गया था? तो इसका कारण था किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी के कारण। क्वेश्चन नंबर छः है, अंग्रेज राजपूत राज्यों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने में सफल रहे, क्यों की क्यों सफल रहे? क्योंकि तो इसका आंसर होगा ए, स्थानीय शासकों ने क्रांतिकारियों का साथ नहीं दिया।
क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित में से कौन ब्रिटिश अधिकारियों ने लखनऊ में अपना जीवन खोया था? तो लखनऊ में कौन से ऐसे अधिकारी थे जो अपने जीवन खोए थे? तो इसमें आपका हो जाएगा जनरल जॉन निकलसन, ये तो नहीं थे इसमें। दूसरा है जनरल नील, ये सही है। तीसरा मेजर जनरल हैवलाक, ये भी सही है। और चौथा है सर हेनरी लॉरेंस, ये भी सही है। यानी इसका आंसर हो जाएगा दो तीन चार। इन चार अधिकारियों की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? तो षड्यंत्र की संज्ञा दी थी किसने? तो ये दी थी सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने। सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने। इन्होंने जो है अठारह सौ सत्तावन की जो है विद्रोह था उसका षड्यंत्र की संज्ञा दी थी। क्वेश्चन नंबर नौ है, भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारणों पर लिखने वाला प्रथम भारतीय था। तो प्रथम भारतीय कौन थे? तो वे थे सर सैयद अहमद खां, यानी सैयद अहमद खां थे। क्वेश्चन नंबर दस है, किसने लिखा था, किसने लिखा था इस निर्णय से इनकार करना कठिन है कि तथाकथित अठारह सौ सत्तावन का प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न तो प्रथम था, न राष्ट्रीय था और न ही स्वतंत्रता संग्राम था। ये किसका लिखा हुआ है या किसने लिखे थे? तो ये लिखे थे आर सी मजुमदार ने, यानी रमेश चंद्र मजुमदार। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी एक अवधारणा सही है? इसमें कौन सी एक अवधारणा सही है? तो इसका आंसर होगा सी, इसने भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की शासन प्रणाली को मृत प्राय बना दिया। आंसर सी सही होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर बारह है, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? तो ब्रिटिश ताज को के नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? तो ये की थी घोषणा एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को। आंसर होगा ए, एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को। यानी कि जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दमन हो गया, उसके बाद जो है एक नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया ने जो है भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण में लेने की घोषणा की।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, साम्राज्ञी विक्टोरिया ने अठारह सौ अंठावन की घोषणा में भारतीयों को बहुत सी चीजें दिए जाने का आश्वासन दिया था। निम्न आश्वासनों में से कौन सा ब्रिटिश शासन ने पूरा किया था? तो इसमें पूरा किया था क्या? इसका आंसर होगा ए, रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी जाएगी, ये पूरा किया गया था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है? तो यह नौ संगठन से संबंधित है, कौन सा आयोग है? तो वह आयोग है पील आयोग। आंसर होगा बी, पील आयोग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बंकिम चंद्र चटर्जी के प्रसिद्ध उपन्यास आनंद मठ का कथानक आधारित है। तो आनंद मठ का कथानक किस पर आधारित है? तो ये है सन्यासी विद्रोह पर। सन्यासी विद्रोह पर आधारित है और सन्यासी विद्रोह हुआ था सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी से लेके अठारह सौ ईस्वी तक, इसका डेट माना जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? कौन सही सुमेलित नहीं है ये पूछ रहा है इसमें। पनबा विद्रोह अठारह सौ तिहत्तर तो सही सुमेलित है, दक्कन किसान विद्रोह अठारह सौ पचहत्तर ये भी सही सुमेलित है, सन्यासी विद्रोह अठारह सौ चौरानवे ये गलत है इसमें, ये हो जाएगा सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, और कोल विद्रोह अठारह सौ इकतीस से सही है। तो इसका आंसर सी होगा क्योंकि नहीं वाला पूछा है इसमें। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, मुंगेर के बरहियाताल विरोध का उद्देश्य क्या था? तो मुंगेर के जो है बरहियाताल विरोध का मुख्य उद्देश्य उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था बाकस्थ भूमि की वापसी की मांग, बाकस्थ भूमि की वापसी की मांग। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान होने वाली बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र था। तो बहावी आंदोलन का मुख्य केंद्र था कहाँ पर? पटना में। आंसर होगा बी, पटना में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, फराजी कौन थे? तो फराजी कौन थे? तो फराजी जो है हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। कौन थे? हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। क्वेश्चन नंबर बीस है, महाराष्ट्र में रामोसी कृषक जत्था किसने स्थापित किया था? तो महाराष्ट्र में रामोसी विद्रोह या जत्था जो कृषक जत्था था किसने स्थापित किया था? तो ये किए थे वासुदेव बलवंत फड़के ने। आंसर होगा सी, वासुदेव बलवंत फड़के ने। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गढ़करी विद्रोह का केंद्र था?
तो गड़खरी विद्रोह का केंद्र कौन था स्थान? तो वो था कोल्हापुर। आंसर हो जाएगा बी, कोल्हापुर। क्वेश्चन नंबर 22 है, मानव बलि प्रथा का निषेध करने के कारण अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाली जनजाति का नाम है। तो उस जनजाति का नाम क्या था? खोंद। खोंद, आंसर होगा बी, खोंद। क्वेश्चन नंबर 23 है, ब्रिटिश औपनिवेशिक व्यवस्था के विरुद्ध अठारह सौ सत्तावन से पूर्व में भारत के विभिन्न भागों में हुए निम्न विद्रोहों का सही घटनाक्रम के अनुसार रखें। तो सही घटनाक्रम क्या था इसमें? तो सबसे पहले तो इसमें बंगाल का सिपाही विद्रोह हुआ था, ये तो क्रम सही है इसमें, पहला सबसे पहले। इसके बाद बेल्लोर का सिपाही विद्रोह हुआ था, सारे बेल्लोर का तीसरे नंबर पर है ये, बेल्लोर का सिपाही विद्रोह, यानी पहला फिर तीसरा। इसके बाद हुआ था कच्छ का विद्रोह दूसरे नंबर, फिर इसके बाद हुआ था कोल विद्रोह और लास्ट में हुआ था संथाल विद्रोह। तो इसमें देखिए इसका आंसर कौन सा होगा, एक दो एक तीन। देखिए इसमें आंसर सब गलत हो गया यहाँ पर जो है, इसका आंसर यही होगा क्रम से, ऑप्शन ए में गलत दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 24 है, बेल्लोर का विद्रोह किस गवर्नर जनरल के समय हुआ था? तो बेल्लोर का विद्रोह जो है किस गवर्नर जनरल के समय में हुआ था? तो ये हुआ था सर जॉर्ज बर्लो के समय में, सर जॉर्ज बर्लो के समय में। और ये विद्रोह हुआ था कब? 1806 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किए थे सिंधु और कान्हू, और एक और थे इसमें भैरव और चांद। इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और बी दोनों इसमें सही है। कहीं कहीं केवल देता है सिंधु और कान्हू, लेकिन ये चार भाई थे, सिंधु, कान्हू, भैरव और चांद, तो दोनों ने मिलकर किया है, यानी चारों भाइयों ने मिलकर इस संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।